वैदिक कथाएं और गाथाएं में आपका फिर से स्वागत हैं। मैं आपका मेजबान, एक साधारण कथाकार। आज हम प्राचीन और गहन ग्रंथों, जिन्हें वेदों के नाम से जाना जाता है, में प्रवेश करेंगे और उनके रहस्यों, शिक्षाओं और महत्व को समझेंगे। वेद हिंदु धर्म के सबसे प्राचीन और पूजनिय शास्त्र हैं, जो प्राचीन संस्कृत में रचित हैं। ये ज्ञान, मंत्रों और दार्शनिक शिक्षाओं का खजाना है, जो वैदिक संस्कृती की नीम बनाते हैं। आईए हम चार वेदों, रगवेद, यजुरवेद, सामवेद और अथर्ववेद के माध्यम से यात्रा करें और उनके रहस्यों को उजागर करें। खंड एक, रगवेद, रगवेद, चारों वेदों में सबसे प्राचीन, विभिन्न देवताओं को समर्पित, एक हजार से अधिक मंत्रों का संग्रह है। जिसे हमने एक पूर्व एपिसोड में जाचा था। जो उनकी सफलता सुनिश्चित करने के लिए सही निश्पादन के महत्व पर जोर देते हैं। यजुर वेद में ब्रह्मांड, आत्मा और ब्रह्म, अंतिम सत्य के स्वभाव पर दाशनिक विचार भी शामिल है। खंड तीन, सामवेद सामवेद, धुनों और मंत्रों का वेद है। इसमें वे मंत्र शामिल हैं, जिन्हें वैदिक अनुष्ठानों, विशेश रूप से सोम यग्य के दौरान गाया जाना चाहिए। सामवेद के मंत्र मुख्य रूप से रगवेद से लिए गये हैं, लेकिन इन्हें इस प्रकार व्यवस्थित किया गया है कि उनकी संगीत आत्मक गुणों पर जोड दिया जा सके। सामवेद ध्वनी और कमपन के आध्यात्मिक अभ्यासों में महत्व को रेखांकित करता हैं, और यह दर्शाता है कि कैसे संगीत और मंत्र चेतना को उंचा कर सकते हैं और साधक को दिव्य से जोड सकते हैं। खंड चार अथर्व वेद अथर्व वेद अन्य तीन वेदों से अलग हैं क्योंकि यह रोजमर्रा की जिंदगी और व्यावाहारिक ज्यान पर केंद्रित हैं। इसमें उपचार, सुरक्षा और सफलता के लिए मंत्र, जादू और जादू टोने शामिल हैं। अथर्व वेद चिकित्सा, क्रिश्य, जादू और दर्शन जैसे विशयों की एक विस्तृत शृंखला को कवर करता है। यह वेद वैदिक लोगों के दैनिक जीवन, उनके विचारों और आध्यात्मिक ज्यान का उप्योग करके व्यावाहारिक समस्याओं को हल करने के उनके दृष्टिकोन की एक जलक प्रदान करता है। खंड पांच उपनिशद वेदों के भीतर उपनिशद समाहित हैं, जो दार्शनिक ग्रंथों का एक संग्रह है, जो वास्त्विक्ता, आत्मा और परम सत्य, ब्रह्म का अन्वेशन करता है। उपनिशद अनुष्ठानिक प्रथाओं से एक अधिक अंतरमुखी और दार्शनिक दृष्टिकोन की ओर संक्रमन को दर्शाते हैं। उपनिशदों से प्रमुख अवधारणाओं में आत्मा, व्यक्तिगत आत्मा, कर्म, कर्म और उसके परिणाम, और मोक्ष, पुनरजन्म के चक्र से मुक्ती शामिल हैं। ये शिक्षाएं वेदांत का मूल बनाती हैं, जो वैदिक ज्यान का अंतिम या पूर्णता है। खंड छे, वेदों का महत्व वेद सिर्फ धार्मिक ग्रंथ नहीं है, वे जीवन के लिए एक व्यापक मार्गदर्शिका हैं, जो अस्तित्व के हर पहलू को कवर करती हैं। यदि आपको ये एपिसोड पसंद आया, तो कृपया हमारे पॉड़कास्ट को सब्सक्राइब, रेट और रिव्यू करें। अगली बार हम देवताओं के दिव्य अस्तरों की खोज करेंगे। तब तक प्राचीनों की बुद्धि आपके मार्गदर्शन में बनी रहें।